नमस्कार दोस्तों अगत है आप सभी का आर्पी टेक्निकल इस्टडी यूटूब चैनल में तो दोस्तों आज किस वीडियो में अपन बात करेंगे टेक्निकल एलपर का परिविस येर क्यूशन पर जो की 23 अगस्त 2018 को थर्डशिप्ट में वह था तो इसके कुछ क्यूशन द दोके बीच परवाहित होने वाली विदुदधारा को क्या कहा जाता है ole trilogy का दोस्तों इसका क्रेक्ट-क्रेक्ट-क्रन्षर क्या होगगा उप्सऑन नमबर C holding current correct answer क्या होगा option number C अगला question दे रहा है एक आथ से पकड़ने वाले portable type current transformer खालिस्तान है किसका उप्योग circuit loading को मापने के लिए किया जा सकता है option दे रहा है clamp meter, b दे रहा है alt meter, c दे रहा है emeter, d दे रहा है watt meter, e दे रहा है potential meter, तो इसका correct answer क्या होगा, इसका correct answer हो जाएगा clamp meter, एक आथ से पकड़ने वाला portable type current transformer कौन सा है clamp meter, जिसका उप्योग किसके लिए किया जाता, loading को मापने के लिए circuit loading को मापने के लिए तो right answer हो जाएगा, option number ये, अगला question, अगला question दे रहा है किस wiring में, तीन लेंप चलाने के लिए, केवल तीन टूवे सीवचों की आव सकता होगी, इनमें से कौन से wiring है option A दे रहा है go down wiring, B दे रहा है socket outlet wiring, C दे रहा है conduit wiring, D दे रहा है button wiring, E दे रहा है control switchboard wiring, तो correct answer क्या होगा, तो दोस्तो इसका correct answer हो जाएगा, go down wiring, correct answer क्या होगा, option number ये, next question दोस्तो अगला question दे रहा, bookalls relay, किस में इस्तापित होती है, air cooled transformer में, oil cooled transformer में, welding transformer में, furnace transformer में, phase shifting transformer में, तो bookalls relay होती है, वह किस में इस्तापित होती है, important question है, फटाफट से बताईए, क्या होगा, इसका correct answer, तो दोस्तो इसका correct answer हो जाएगा, oil cooled transformer में, किस में होती है, oil दुआरा थंड़ा किया जाता है जो ट्रांसफार्मर होता है जिसमें oil भरा जाता है उस ट्रांसफार्मर में बुकोल्स इरिले इस्तापितर अगला क्यूशन दिर्खा चुंब पिया ओभर लोड्ड इले से तुलना करने पर thermal overload relay होती है, option यह दे रखा है, तीवरे, B दे रखा है, मंद, C दे रखा है, आकार में हदिक बड़ी, D दे रखा, ताप, आवरन, यूगत, E दे रखा, अतियंत, तीवरे, तो correct answer क्या होगा, इसका correct answer हो जाएगा, मंद होती है, क्या होती है, चुम्ब के overlaid relay से अगर तु पॉल लाइनों के सीरव पर anchor या down यह उपयोग किया जाता है, line conductor का खिचाओ सामानेते कहलाता है, क्या कहलाता है, spawn गई, head गई, arm गई, terminal गई, pole गई, correct answer क्या होगा, important question है, तो इसका correct answer हो जाएगा, terminal गल, क्या हो जाएगा, terminal गई, right answer होगा, option number D, अगला question, अगला question है, BIL का विस्तार क्या है, BIL का फुल फॉरम बताना है, तो BIL का फुल फॉरम क्या होता है, option एदर का basic intermediate line, B दर का binding inner line, C दर का basic insulation level, D दर का border of intermediate line, E दर का band intermediate level, तो correct answer क्या होगा, BIL का फुल फॉरम क्या है, important question है, बताईए क्या होगा, तो दोस्तों इसका correct answer हो जाएगा, option number C, क्या होगा, basic insulation level, correct answer क्या होगा, option number C, basic insulation level, next question, लगबग समान आकार की दो रस्यों को परस्पर बांधने के लिए, निमन में से कौन सी विद्धी परियोग की जाती है, option एदर का आप हीच गांट है, option B दर का वर्गा कार गांट है, C दर का overhead गांट है, D दर का ball line, E दर का rip गांट, तो कौन सी गांट होगी, important question है, इसका right answer हो जाएगा, वर्गा कार गांट, correct answer क्या होगा, option number B, अगला question, अगला question दर का ball line गांट की परतिशत सुद्रणता कितनी होती है, उसकी परतिशत सुद्रणता कितनी होती है, 45, 50, 60, 70, 80, correct answer क्या होगा, इसका correct answer हो जाएगा, option number C, 60, अगला question दर का HV, paration line में किस परकार के insulator उप्योग किये जाते है, high voltage paration line होती है, उसमें किस परकार के insulator उप्योग में लिए जाते है, option A दर का pin type insulator, B दर का suspension insulator, C दर का cycle insulator, D दर का A और B दोनो, E दर का इन में से कोई नहीं, तो correct answer क्या होगा, इसका correct answer हो जाएगा, pin type insulator correct answer क्या होगा, option number ये, अगला question, दोस्तो अगला question दर का transformer का कौन सा बाग, सर्वादिक तापित होता है, इन में से transformer का कौन सा बाग, सर्वादिक तापित होता है, core, winding, oil, frame, insulator, correct answer क्या होगा, important question है, तो दोस्तो इसका correct answer हो जाएगा, winding सबसे गरम होने वाला बाग होता है, next question, अगला क्यूशन है ट्रांसपार्मर में परिवेस्ट करने वाली वायू से नमी सोखने के लिए नीमन में से किसका उपयोग किया जाता है ट्रांसपार्मर में परिवेस्ट करने वाली वायू की नमी को सोखने के लिए किसका परियोग किया जाता है तो कौनसा करेक्ट आंसर होगा इसका करेक्ट आंसर होजएगा सिलिका जेल करेक्ट आंसर होगा ओप्शन नमबर D अग्ला क्युशन, दोस्तों अग्ला क्युशन देरका सूचालाने वाले पधार्थ का निमन में से कोणसा गुण नहीं है तो करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऊच परती रोद राइट आंसर क्या होगा option number C अगला क्यूशन दे रखा है Any code of India के अनुसार Neutral का रंग कोड क्या होता है Neutral तार होता है उसका रंग कोन सा होता है लाल, निला, काला, हरा या सपेद फटाबड से बताईए क्या होगा इसका राइट आंसर हो जाएगा काला correct answer क्या होगा option number C अगला क्यूशन दोस्तों अगला क्यूशन दे रखा मानाव शरीर की गिली ताउचा का परतिरोध किसकी सीमा में होता है सुन्ने पॉइंट एक किलो ओम option भी दे रखा सुन्ने पॉइंट चार किलो ओम से सुन्ने पॉइंट 6 किलो ओम C दे रखा 1 किलो ओम D दे रखा 10 किलो ओम E दे रखा 100 किलो ओम से 600 किलो ओम तो correct answer क्या होगा इसका correct answer हो जाएगा 1 किलो ओम मानाव शरीर की गिली ताउचा का परतिरोध कितना होता है 1 किलो ओम तो right answer हो जाएगा option number C अगला question अगला question दे राका पलेट अर्थिंग में दो समांतर पलेटों के बीच की दूरी कितनी होनी चाहिए 8 मेटर, 10 मेटर, 12 मेटर, 30 मेटर, 50 मेटर तो right answer क्या होगा तो दोस्तो इसका correct answer हो जाएगा पलेट अर्थिंग में पदाहर्थ के दिव वेदूतिक परवलता किस पर निर्वर होती है? उप्षन ए दिरा का परियूख तो ओल्टता, बी दिरा का मोटा, इसी दिरा के इलेक्ट्रोड की आकरती, डी दिरा का माध्यम, इदिरा का इन में से सब लिए. तो correct answer क्या होगा इसका correct answer हो जाएगा इन्हें सब पदार्त की दिव वेदुतिक परवलता किस पर निर्वर करती है परियुक्त ओल्टता पर भी मोटाई पर भी इलेक्ट्रोड की आकरती पर भी वे माध्यम पर भी तो correct answer क्या हो जाएगा option number अगला क्यूशन दोस्तों अगला क्यूशन दिर्खा LVDT का output किसके रूप में होता है option दिर्खा Pulse C, B दिर्खा Core का रेखी विस्तापन, C दिर्खा Core का गुर्णी विस्तापन, D दिर्खा उच आवरती के signal, E दिर्खा निमन आवरती के signal तो correct answer क्या होगा इसका correct answer हो जाएग Core का रेखी के विस्तापन, right answer होगा option B, अगला क्यूशन दिर्खा solar cell से, हदिक्तम सक्ति का short circuit धारा थाता open circuit ओल्ट ताके उननफल से होता है, क्या कहलाता है Option A दिर्खा फारम फैक्टर, B दिर्खा पिक फैक्टर, C दिर्खा RMS, D दिर्खा O satman, E दिर्खा फिल फैक्टर, तो correct answer क्या हो जाएग इसका correct answer हो जाएगा, फिल फैक्टर, correct answer क्या हो जाएगा option नमबर E, अगला क्यूशन दोस्तो अगला क्यूशन दिरका अर्दचालक में किस परकार का इलेक्ट्रोन युगम उपस्तित होता है अर्दचालक होता है उसमें किस परकार का इलेक्ट्रोन युगम उपस्तित होता है उप्शन ए दिरका आई नी बी दिरका है गेर आई नी C दे रखा होमो पोलर D दे रखा एट्रो पोलर E दे रखा सासनियोजी तो correct answer होगा इसका option C होमो पोलर correct answer क्या होगा होमो पोलर option C अगला question wiring संस्तापन में परियुक्ते समस्त पलग और socket outlet होने चाहिए किस परकार के होने चाहिए 2 pin, 3 pin 2 in 1, 3 in 1 यह इन में से कोई नहीं तो right answer क्या होगा इसका correct answer हो जाएगा 3 pin वाले होने चाहिए correct answer क्या हो जाएगा 3 pin वाले होने चाहिए अगला question दोस्तो अगला question दे रखा है 5 ampere की एक circuit दर के लिए सही तिन तामबे का तार का अकार क्या होगा 5 ampere की एक circuit दर के लिए यह तिन तामबे का तार का अकार क्या होगा 35SWG 36SWG 37SWG 38SWG 49SWG तो correct answer क्या होगा इसका correct answer हो जाएगा option number यह 35SWG correct answer क्या हो जाएगा 35SWG right answer होगा option number यह अगला question अगला question दे रखा मध्या मिस्तर के load के लिए सुरक्षा तमक उपकरनों का fusion factor होता है मध्या मिस्तर के load के लिए सुरक्षा तमक उपकरनों का fusion factor क्या होता है तो दोस्तों इसका correct answer हो जाएगा 1.45 correct answer क्या होगा 1.45 अगला question अगला question दे रखा बाजार में उपलवद कंड्यूट की मानक लंबाई होती है 2 मीटर, 3 मीटर, 5 मीटर, 10 मीटर या 12 मीटर तो correct answer क्या होगा तो दोस्तों इसका correct answer हो जाएगा 62 का option number C sorry option number B 3 मीटर correct answer क्या होगा option number B 3 मीटर अगला question अगला question दे रखा electronic soldering काम में इस्तेमाल होने वाले टीन लीड मिसर दात्तू solder तार किस पर फिगलता है कितने degree Celsius पर फिगलता है option दे रखा 183 degree Celsius B दे रखा 333 degree Celsius C दे रखा 602 degree Celsius D दे रखा 1030 degree Celsius E दे रखा 1200 degree Celsius तो correct answer क्या होगा इसका correct answer हो जाएगा option number E 183 degree Celsius पर correct answer हो जाएगा option number E अगला क्यूशन अगला क्यूशन दे रखा आम तोर पर D.O.L. starter का उन मोटरों के लिए उप्योग किया जाता है जिनने से नीचे rate किया जाता है कितने किलोवाट से नीचे rate किया जाता है rating किया जाता है 2 किलोवाट 5 किलोवाट 8 किलोवाट 10 किलोवाट 13 किलोवाट तो correct answer क्या होगा इसका correct answer हो जाएगा 5 किलोवाट से नीचे के load पर rating की जाती है D.O.L. starter के उन मोटरों के लिए अगला क्यूशन अगला क्यूशन दे रखा capacity reaction reaction किसके विपरित अनुपात में है option E. दे रखा विदुद्दारा B. दे रखा voltage C. दे रखा आवरती D. दे रखा I. दे रखा परतिरोद तो correct answer क्या होगा इसका आवरती frequency अगला क्यूशन overhead telephone तार है पितल के तार plastic के तार ACSR conductor aluminum के तार या steel के तार तो दोस्तो इसका correct answer हो जाएगा option number E. इस्टील के तार होते overhead telephone तार right answer क्या होगा option number E. अगला क्यूशन अगला क्यूशन दे रखा induction और radiation के कारण सबी समाक्षिय रेखा में कम हो जाता है new thumb, हदिक्तम, इस्टीर सुनने इन में से कोई नी तो right answer क्या होगा इसका correct answer हो जाएगा new thumb induction और radiation के कारण समाक्षिय रेखा में new thumb हो जाता है कम हो जाता है अगला क्यूशन अगला क्यूशन दे रखा जब SCR off हो जाता है तो circuit में current होता है बिल्कुल सुनने छोटे रिशाव का current है बड़े रिशाव का current है बहुत बड़े रिशाव का current है इन में से कोई ली तो दोस्तो इसका correct answer होगा छोटे रिशाव का current होता है क्या होता है छोटे रिशाव का current होता है correct answer होगा option B अगला क्यूशन दोस्तों अगला क्ईशन धे रखा है 1200 ट्रंस के प्रात्मिक कोयल के साथ है और 120 ट्रंस के दिवतिय कोयल के साथ एक ट्रांसफार्मर में 240 Oltegg से इसके प्रात्मिक से जुड़ा हुआ है तो Output voltage क्या है Output voltage क्या होगा Secondary का Oltegg क्या होगा तो secondary का voltage क्या निकालना है क्या निकालना है secondary का voltage तो voltage ग्याद करेंगे किसके आदार पर ट्रंस की संक्या के आदार पर तो V2 वटे V1 बराबर N2 ट्रंस की संक्या क्या दिरख की है ट्रंस की संक्या N में ग्याद करेंगे तो N2 वटे N1 तो N2 का मान कितना दिरका है 120 टरन और N1 का मान कितना दिरका है 1200 और ओल्टेज कितना दिरका प्रात्मिक का 240 तो V2 तो ग्याद करना है V2 क्या करना है ग्याद करना है बटे V1 का मान कितना है 240 ओल्टेज बराबर N2 का मान कितना है 120 टरन 120 से 10 बार तो 10 से 40 कितना जाएगा 24 ओल्टेज करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा 24 ओल्टेज राइट आंसर होगा उप्शन नमबर बी अगला क्यूशन दोस्तो अगला क्यूशन है डायोड और दो ट्रांजिस्टर की तरह कारी करने वाला सेमिकंडक्टर ओप्ट करने ओप्शन एदर का ट्रायक, बी दर का डायक, सी दर का यूजट, डी दर का मोस्पेट, एदर का जी टी ओ तो करेक्ट आंसर क्या होगा, दोस्तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, यूजट, डायोड और दो ट्रांजिस्टर की तरह कारी करने वाला सेमिकंडक्टर ओप्ट करन कोंशा होता है, यूजट, अगला क्यूशन दर का गूमने वाली विद्धूत DC मशिनों की गति को किस के दुवारा मापा जाता है, उप्शन E दर का टॉंक टायस्टर, B दर का मेगर, C दर का टैकोमेटर, D दर का उर्जामेटर, E दर का मल्टीमेटर, तो घुमने वाली विद्धूत DC मशिनों की गति को किस के दुवारा मापा जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, Option C, टेकोमेटर दुवारा, राइट आंसर क्या हो जाएगा, Option नमर C, अगला क्यूशन, अगला क्यूशन दे रहा का, पोल के सिरस से चलने वाला एक गाई तार, आसन पोल के सिरस के नीचे के एक बिंदू पर जाता है, जिसे क्या कहते हैं, इस्पेन गोई, हेड गोई, आरम गोई, टर्मिनल गोई, पोल गोई, तो करेक्ट आंसर क्या होगा, पोल के सिरस से चलने वाला एक गोई तार, आसन पोल के सिरस के नीचे के एक बिंदू पर जाता है, उसे क्या कहा जाता है, तो दोस्तों उसे कहा जाता है, हेड गोई, उसे जली सरक्यिट के लिए आउशेक तामे के कंड़क्टर अर्थार तामे के चालक का निवनतंवाकार कितना होता है एक वरग मीमी 1.5 वरग यह दो वरग एमम तो पोइंट पॉइंट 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 वरग एमम यह दीन वरग एम एम तो करेक्ट आंशर हो जाएगा इसका 1.5 वरग MN क्या होगा 1.5 वरग MN राइट आंसर हो जाएगा option नमर B अगला क्यूशन अगला क्यूशन दिरेकत 6 voltage का EMF सरोट पूरी तरह से परतिरोधी लोड लेंप के साथ जुड़ा हुआ है और 2 एंपियर का परवा देता है सबी तार परतिरोध मुक्त है तो लेंप का परतिरोध क्या है परतिरोध ज्याद करना है धारा दे रखा है और voltage दे रखा है क्या दे रखा है धारा वह है voltage दे रखा है परतिरोध ज्याद करना है तो परतिरोध ज्याद करने का formula क्या होगा V बटे आई क्या होगा V बटे I V कमान कितना दे रखा है 6 voltage और धारा कमान कितना दे रखा है 2 amp तो 6 में 2 का भाग देगें तो कितना हो जाएगा 3 राइट आंसर क्या हो जाएगा ओप्षन नमबर B 3 ohm अगला क्यूशन दे रखा है transformer के खालिस्तान को निर्दारित करने के लिए open circuit परिक्षन किया जाता है option एक घूमने वाले हानी, option भी दे रखा copper हानी, c दे रखा friction हानी, d दे रखा eddy current हानी, e दे रखा power हानी तो correct answer क्या होगा? तो दोस्तों इसका correct answer हो जाएगा eddy current हानी को निर्दारित करने के लिए open circuit टेस्ट किया जाता है transformer में कौन सा टेस्ट किया जाता है? open circuit टेस्ट eddy current को मापने के लिए किया जाता है अगला question दे रखा, ac के ओस्त मुल्ले के rms मुल्ले को अनुपात होता है क्या कहा जाता है? इसका correct answer हो जाएगा फारं factor, correct answer क्या होगा? फारं factor, right answer हो जाएगा option नमबर e अगला question दोस्तों अगला question है होदोगिक अनुपरियोगों में squirrel cage induction motor को इसके खालिस्तान के लिए प्रात्मिक्ता दी जाती है option a उच परारंबिक टोरक, b दिरका गती नियंत्रन विशेशता c दिरका कम रख रखाओ, d दिरका आसान उफलबदता, e दिरका उच लागत तो correct answer क्या होगा? ओदोगिक अनुपरियोगों में जो squirrel cage induction motor होती है उसके किसके लिए प्रात्मिक्ता दी जाती है तो इसका right answer हो जाएगा option number c, कम रख रखाओ के लिए इसकी कम रख रखाओ के आऊशकता होती है इसलिए इसको प्रात्मिक्ता दी जाती है तो right answer हो जाएगा option number c अगला क्यूशन, सरंकला परतिरोधी capacitor सर्किट में होता है क्या होता है? ओल्टेज करंट को निर्दारित करता है option b देरका कम ओल्टेज को निर्दारित करता है c देरका ओल्टेज करंट के साथ फेज में रहता है d देरका करंट के साथ ओल्टेज 180 डिगरी से आउट ओफ फेज बन जाता है वी दे रखा current के साथ voltage 90 degree से out of phase बन जाता है तो दोस्तो इसका correct answer हो जाएगा option number B current voltage को निर्धारित करता है सरंकला प्रतिरोधी capacitor circuit में क्या होता है current voltage को निर्धारित करता है तो इसका right answer हो जाएगा option number B अगला क्यूशन दोस्तो अगला क्यूशन है filter circuit जो आवरतियों के एक विशिस्ट band को च्छीनित करता है उसे कहते हैं उन्हें क्या कहते है band pass filter, band stop filter, उच pass filter, low pass filter, मद्यम filter तो उन्हें क्या कहा जाता है इसका correct answer क्या होगा option number B band stop filter, correct answer क्या होगा option number B अगला क्यूशन एक transistor में collector छेतर बनाया जाता है उत्सरजक छेतर से छोटा, उत्सरजक छेतर से बड़ा, आदार छेतर से छोटा, आदार छेतर के समान या सरोर्त छेतर के समान तो दोस्तो इसका correct answer हो जाएगा उत्सरजक छेतर से बड़ा बनाया जाता है एक transistor में collector छेतर को कैसा बनाया जाता है उत्रसर्जक छेतर से बड़ा तो correct answer होगा option number B अगला क्यूशन दोस्तों अगला क्यूशन FET के संद्रब में pinch of छेतर है option ये saturation छेतर, omic छेतर breakdown छेतर, cut off छेतर इनमें से कोई नहीं तो correct answer क्या होगा option number E saturation छेतर क्या होगा? saturation छेतर अगला क्यूशन कम पर्तिरोद वाले मान को किसके इस्तेमाल से सटिक तरीके से मापा जा सकता है? option E omiter, B देरका, multimeter C देरका, megare, D देरका Kelvin double bridge, E देरका when bridge तो correct answer क्या होगा? तो दोस्तों इसका correct answer होजाएग option number D Kelvin double bridge द्वारा इसको मापा जा सकता है कम पर्तिरोद वाले मान को किसके द्वारा? Kelvin double bridge द्वारा तो right answer होगा D अगला क्यूशन अगला क्यूशन देरका, खालिस्तान माप की सबसे छोटी इकाई है जिसे किसी उपकरण द्वारा दरसाए जा सकता है option E देरका, regulation option B देरका, सन्वेदन सीलता C देरका, सटिकता D देरका, इसपश्टता E देरका, उत्पादकता तो right answer क्या होगा? तो दोस्तों इसका right answer होजाएगा option नमर ये regulation, माप की सबसे छोटी इकाई है जिसे किसी उपकरण द्वारा दरसाया जा सकता है, right answer होगा ये अगला क्यूशन अगला क्यूशन देरका, खालिस्तान के लिए EMF के सरोर्त के आफशकता होती है option A, electron को भागने से रोकने के लिए option B देरका, S अंतुलित परमानों से electronों को insulate करना C देरका, electronों को गति परदान करना D देरका, चालकता के गुण को परतिरोद में बदलना, E देरका इन में से कोई नहीं, तो दोस्तों इसका right answer हो जाएगा, electronों को गति परदान करना के लिए ही EMF के सरोर्त के आफशकता होती है तो right answer हो जाएगा option number C अगला की option अगर 1 किलो ओम 2 किलो ओम और 7 किलो ओम के तीन रजिस्ट्रों को एक सीरिज में 30 voltage की supply के साथ जोड़ा जाता है, तो कुल परतिरोद और current होगा कुल परतिरोद और current क्या होगा तो दोस्तों इसको sol करेंगे क्या करेंगे, इसको hal करेंगे तो कुल परतिरोद ज्याद करना है तो कुल परतिरोद कितना होगा कुल परतिरोद कितना होगा 1 किलो ओम 2 किलो ओम वज 7 किलो इसको जोड़ेंगे तो कुल परतिरोद हो जाएगा तीनों को क्या हो जाएगा, सीरिज में जुड़े होए है तो R1 पलस R2 2 प्लस R3 होगा तो हR1 का एक किलो हरे 5 छोड़ी गेट कितना हो जाएगा 10 किलो यह बात करें इसके पर्तिरोध स्पि影 किसी बात करें पर्ति-लोध कि निसर और तो बैट अध्याकर नहला है current, आए गयात करना है तो V बटे V बटे R, V कामान कितना दे रखा है 30 बटे पर 3 रोध कितना दे रखा है 10 किलो ओम, क्या दे रखा है 10 किलो ओम 10 किलो ओम को जब इसको हल करेंगे तो कितना जाएगा, यह मिली में बदल जाएगा है किसमें बदल जाएगा मिल्ली में इसका भाग देंगे तो यह किसमें बदल जाएगा तीन मिली एम्पियर कितना जाएगा तीन मिली एम्पियर तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C अगला क्यूशन अगला क्यूशन दिरह का सरल ओल्टाइक बैटरी का नेगेटिव इलेक्ट्रोड या एनोड किसका बना होता है कोपर का, जिंक का, सीशा का, कार्मन का ये इन सब तो दोस्तो इसका correct answer क्या होगा important question आये तो इसका right answer हो जाएगा जिंक का, किसका बना होता है जिंक का, अगला question इन में से कौन सी गिली बेटरी है इन में से कौन सी गिली बेटरी है वेट सेल कौन सा है lead acid बेटरी, डेनियल सेल, कलारक सेल, गेलविनिक सेल इन सब इन तो दोस्तो इसका right answer हो जाएगा option नमबर ये lead acid बेटरी क्या है, गिली बेटरी है अगला question दोस्तो अगला question दिरका इसका खालिस्तान ऐसे पदार्त है जिनने आसानी से चुंब किया जा सकता है और काफी मजबूत चुंबक बनाया जा सकता है election इद्रे का फैरो-magnetic, मैगनेटिक, पेरा-magnetic इस्ताही तोर पर चुंब़ किया पारो-magnetic ऐसे पदार्त है जिनने आसानी से चुम्ब के किया जा सकता है और काफी मजबूत चुम्ब के बनाया जा सकता है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उप्शन नमबर ये पर्मानेंट मेगनेट ऐसा पदार्थ जिनमें उच्श अवरोधन होता है उनका इस्तेमाल पर्मानेंट मेगनेट बनाने में किया जा सकता है राइट आंसर होगा उप्शन नमबर ये लेगिंग होता है चोकी वज़स इस tube lamp circuit का power factor क्या होता है lagging होता है right answer हो जाएगा option number E अगला question अगला question दिरका inductance को दर्षा आजाता है किसके दुआरा दर्षा आजाता है तो दोस्तों inductance को दर्षा आजाता है L के दुआरा किसके दुआरा दर्षा आजाता है L के दुवारा अगला की उशन धारिता किस से प्रवावित नहीं होती है किस से प्रवावित नहीं होती है option A दिरका plate area option B दिरका plate के बीच की दूरी C दिरका dielectric पदार्त D दिरका आवरती E दिरका इनमें से कोई नहीं तो दोस्तो इसका right answer हो जाएगा आवरती से प्रवावित नहीं होती है दारिता कैपिस्टेंस किस के दूरा प्रवावित नहीं होता है आवरती के दूरा frequency के दूरा तो right answer हो जाएगा option number D अगला की उशन दोस्तो अगर परतेक 4 पीको फेरेड के दो कैपिस्ट्रों को एक सिरीज में जोड़ा जाता है तो उनकी कुल धारिता क्या होगी अगर 4 पीको फेरेड के दो कैपिस्ट्रों को क्या जोड़ा जाता है एक सिरीज में जोड़ा जाता है तो उनकी कुल धारिता क्या होगी तो दोस्तों इसको सोल करेंगे कितने capacitor दे रखे हैं 2 capacitor कितने मान के हैं 4εφο kacter के पड़ते capacitor है तो इसको उल करने के लिए क्या होगा एक वठे एक वठे capacitor 1 बटे 2 पलस हे एक वठे capacitor 1 का मान कितना है 4 तो एक वठे 4 पलस एक वठे 4 दूसरी काम कितना है 4 तो लगुतम लेंगे तो कितना जाएगा 4, 4 इकम 4 पलस 4 इकम 4 यह कितना जाएगा 2 यहां 4, 4 बटे 2 राइट आंसर कितना जाएगा 2 Pico Farad करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा 2 Pico Farad एक सिरीज रेजोनेंच सर्किट के लिए रेजोनेंच कराऊ खालिस्तान बनाम फ्रिक्वेंची का पलोट होता है ओप्शन एदर का ओल्टेज B दर का इंपिडेंच C दर का विदुद्दारा D दर का रियक्टेंच E दर का इलास्टेंच तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ओल्टेज एक सिरीज रिजोनेंच सर्केट के लिए रिजोनेंच करऊ ओल्टेज बनाम फ्रिक्वेंची का पलोट होता है करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा ओप्शन नंबर ये अगला क्यूशन अगला क्यूशन दर का एक तीन फेज़ वाले एसम्तूलिच लोड में ती दे राइन एक समान तो दोस्तो इसका correcting answer हो जाएगा क्या ओप्शन नंबर ये अलग होता है एक तीन फेज़ वाले एसम्तूलिच लोड में परतेक पेज़ का power factor क्या होता है अलग होता है रैट आनसर क्या हो जाएगा option number C, अगला question, अगला question दे रहा है, एक संकेतक परकार के विदूत उपकरण का moving system, खालिस्तान के अधिन होता है, किसके अधिन होता है, option A दे रहा है, deflecting torque, B दे रहा है, controlling torque, C दे रहा है, over damping torque, D दे रहा है, under damping torque, E दे रहा है, in sub, तो दोस्तों इसका right answer हो जाएगा, इसका right answer होगा, इन सब के गान, एक संकेतक परकार के विदूत उपकरण का moving system, किसके अधिन होता है, deplating torque, controlling torque, over damping torque, under damping torque के कारण, तो इसका right answer होगा, option number E, next question, अगला question दे रहा है, इन में से कोन से पदार्थ को एक इस्ताई चुमक बनाने के लिए पसंद किया जाता, इन में से क कौन सा पदार्थ है, जिसका इस्तेमाल इस्ताई चुमक, permanent magnet बनाने के लिए किया जाता है, option E दे रहा है, L निको, B दे रहा है, Y एलोई, C दे रहा है silicon steel, D दे रहा है, Rote iron, E दे रहा है फेराइट, तो दोस्तों इन में से permanent magnet बनाने के लिए L निको का इस्तेमाल किया जाता है, कौन से पदार्थ का इस्तेमाल किया जाता है, L निको का, तो राइट आंसर हो जाएगा, option number E, अगला question, अगला question दे रहा है, किसी ओल्ट मेटर की सन्वेदन सिल्ता किसमे व्यक्त की जाती है, option E दे रहा है, alt परती ohm, B दे रहा है, ohm परती ohm, C दे रहा है, alt परती ampere, D दे रहा है, ampere परती second, E दे रहा है, ampere परती minute, तो दोस्तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, ohm परती ohm में, व्यक्त किया जाता है, सन्वेदन सिल्ता को, correct answer क्या होगा, option number B, अगला question, एक PMMC, उपकरण में, moving system के spindle को, Dase की मदद से, दोनों तरप से सारा मिलता है, option E दे रहा है, Steel Bearing, B दे रहा है, Bus Bearing, C दे रहा है, Jewell Bearing, D दे रहा है, Gun Metal Bearing, E दे रहा है, Roller Bearing, तो दोस्तो इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा, option number C, Jewell Bearing, correct answer होगा, option C, अगला question, दोस्तो अगल दे रहा है, Moving Iron Meter का संचालन, किस पर आधारित होता है, option E दे रहा है, Electro Static परभाव, B दे रहा है, Electromagnetic परभाव, C दे रहा है, Induction परभाव, D दे रहा है, उसमिय परभाव, E दे रहा है, सीतलक परभाव, तो दोस्तो इसका राइट आंसर होजाएगा, option number B, Electromagnetic परभाव, Moving Iron मेटर का संचालन, किस पर आधारित होता है, Electromagnetic परभाव पर, किस पर होता है, विद्धुत चुम्ब किये, परभाव पर, तो राइट आंसर होगा, option number B, तो दोस्तो इस वीडियो में इतना वीडियो पसंद आया हो, तो लाइक कर दीजे, और अपने दोस्तों को भी शेर कर है, वो सब्सक्राइब भी कर लिजे, साथ में और नाटिफ के सन बेल को भी ओन कर लिजे, थेंक्यू,